नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा हाजिर हूं आप सभी सामने आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? आज इस वीडियो में हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, वो है सरकारी नौकरी। मेरे पास काफ़ी क्वेरीज आती हैं, काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं, कभी-कभी कॉल पे भी लोग पूछते हैं कि क्या मेरी सरकारी नौकरी लगेगी या नहीं लगेगी। ऐसे ही कल एक आ, आ, सज्जन से मेरी बात हो रही थी, वो भी सरकारी नौकरी को लेकर काफ़ी परेशान थे। पिछले कुछ सालों से कंटिन्यूस कंटिन्यूसली तीन से तीन चार सालों से सरकारी नौकरी की कोशिश कर रहे थे, पर उनके योग नहीं थे, इस कारण से उन्हें सफलता नहीं मिल पा रही थी। और जब मैंने उनकी kundli देखी तब मुझे पता चला कि कहाँ दिक्कत है और क्या सॉल्यूशन मैंने उनको बताया। तो फ्रेंड्स, इसी के लिए इसी टॉपिक पे आज हम भी बात करने वाले हैं। यहाँ पर सरकारी नौकरी क्या आपकी kundli में है और क्या आपके जीवन में है। कभी कभार ऐसा होता होगा आपके साथ कि आप दो नंबर से रह गए, आप दस नंबर से रह गए, सरकारी नौकरी लगते लगते रह गई, कोई इंटरव्यू में मिस हो जाता है, कोई एग्जाम पास करते हैं, बहुत मेहनत लगती है एग्जाम पास करने में, फिर भी सरकारी नौकरी नहीं लग पाती है। फ्रेंड्स, क्या योग होता है kundli में सरकारी नौकरी का? कैसे पता चलता है kundli में कि सरकारी नौकरी के योग हैं और नहीं हैं? क्या ग्रह हैं, कौन से ग्रह हैं, कौन सी दशा है, कौन सी महादशा है जहां पर आपको सरकारी नौकरी के बारे में पता चल सकता है। इसी के बारे में हम इस वीडियो में आज चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले आइए बात करते हैं सरकारी नौकरी के योग kundli में है या नहीं है, इसके बारे में। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप ये देखिएगा कि आपकी kundli में गुरु और सूर्य की स्थिति क्या है। सूर्य को ग्रहों का राजा माना जाता है, गुरु को देवों का गुरु माना जाता है, और कहीं ना कहीं दोनों ही जो ग्रह हैं वो सरकारी नौकरी, सरकार से नौकरी, सरकार में अस्तित्व, सरकार में सत्ता, इसके लिए काफी ज्यादा मददगार रहते हैं। तो सरकारी नौकरी अगर जो पाना चाहता है वो सबसे पहले अपनी kundli में ये देख ले कि गुरु और सूर्य की क्या स्थिति है। अगर गुरु खराब है, सूर्य खराब है, तो आप सरकारी नौकरी भूल जाइए। पर अगर गुरु मजबूत है और सूर्य भी मजबूत है और सरकारी नौकरी नहीं मिल रही है, तो फिर यहां पर सोचने वाली बात यह कि कौन से ग्रह प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, कौन से ग्रह आपको डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं, आपको रोक रहे हैं सरकारी नौकरी पाने से। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको आपको क्या देखना है कि गुरु और सूर्य की स्थिति चार्ट में क्या है। जैसे ही आपको गुरु और सूर्य की स्थिति देखेंगे, काफी हद तक आपको तुरंत पता चल जाएगा कि सरकारी नौकरी के योग हैं या नहीं है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स कि सरकारी नौकरी आ, का योग किस प्रकार से बनता है। सबसे पहले दसवें घर में अगर गुरु बैठे हुए हैं, दसवां घर गुरु अगर स्वराशि का बैठा हुआ है, तो डेफिनेटली यहां पर सरकारी नौकरी के चांसेस बहुत ज्यादा अच्छे हो जाते हैं। कभी कभार दोस्तों एक चीज और भी मैंने नोटिस करी है जो कि मैं हमेशा देखता हूं और मैं हमेशा पूछता भी हूं, फिर सरकारी नौकरी तो आपको मिल जाती है या सरकारी नौकरी के लिए आप कोशिश तो करते हैं, पर kundli में आप ये नहीं पता करते हैं कि कौन से फील्ड में सरकारी नौकरी लगेगी। फॉर एन एग्जाम्पल, कल की जो मैं बात बता रहा था, उनके टीचिंग लाइन में, टीचिंग प्रोफाइल में प्रोफेसर की नौकरी और गवर्नमेंट में एजुकेशन के सेक्टर में काफी ज्यादा अच्छे स्कोप थे और वो ट्राई कर रहे थे लॉ में, सिविल सर्विसेज में।
तो वहां पर उनकी नौकरी नहीं लग रही थी। तो फ्रेंड्स, इसलिए जानना जरूरी है कि सरकारी नौकरी में आप किस डायरेक्शन में किस पोस्ट के लिए और कहां पर अप्लाई कर रहे थे। ऐसे ही एक बार मेरी बात हो रही थी तो आ, उनके भी रेलवे में सरकारी नौकरी के चांसेस काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे, पर वो आ, इधर ट्राई कर रहे थे सिविल में। तो आईएएस आईपीएस के लिए ट्राई करना या सिविल सर्विसेज में या एसएस जो भी एग्जाम्स होते हैं इनके लिए, वो ही इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। सरकारी नौकरी का बैकग्राउंड जो है वो काफ़ी ज़्यादा वास्ट है, काफ़ी ज़्यादा बड़ा एरिया है। आप कौन से एरिया में आपके चार्ट के हिसाब से देख के पता लगा सकते हैं कि कौन से एरिया में आपको ट्राई करना चाहिए, ताकि वहां पर आपका नंबर आराम से आ जाए, आप इंटरव्यू में पास आराम से हो जाएं और आपकी सरकारी नौकरी आराम से लग जाए। तो कौन सा डिपार्टमेंट, कौन सा फील्ड और कौन सा एरिया आपके लिए सही रहेगा सरकारी नौकरी के लिए, ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आइए बात करते हैं, जैसे मैं बता रहा था कि दसवें घर में गुरु बैठे हुए हैं और स्वराशि के गुरु बैठे हुए हैं, तो सरकारी नौकरी लगना बहुत ज़्यादा कंफर्मेशन मिल जाता है। यहाँ पर कुंडली खुद से सपोर्ट कर रही है कि आप सरकार में जाएं, हम आपके साथ हैं। साथ ही साथ सूर्य का अगर सहयोग मिल जाए तो डेफिनेटली सोने पे सुहागा हो जाएगा ये आपके लिए, और सरकारी नौकरी के जो चांसेस है ये आपके और भी ज़्यादा यहाँ पर स्ट्रांग हो जाएंगे। तो गुरु सूर्य का सबसे पहले आपको सहयोग लेना पड़ेगा सरकारी नौकरी के लिए, मनचाही नौकरी के लिए गुरु और सूर्य का सहयोग लेना पड़ेगा। बिना गुरु और सूर्य की मदद के यहाँ पर सरकारी नौकरी पाना थोड़ा सा असंभव सा हो जाएगा, थोड़ा सा मुश्किल सा हो जाएगा। सरकारी नौकरी हर आदमी पाना चाहता है, हर आदमी चाहता है कि मेरी सरकारी नौकरी लगे, पर चूंकि जैसे मैंने कहा गुरु और सूर्य को अगर आप प्रसन्न करते हैं तो आपकी सरकारी नौकरी यहाँ पर जरूर लगती है। सरकारी नौकरी के लिए और कौन सा ग्रह मददगार होता है, तो थोड़ा सा सहयोग मरकरी और थोड़ा सा सहयोग यहाँ पर राहु भी करता है। जी हाँ दोस्तों, जिन जातकों के चार्ट में दो नंबर का पैसा अच्छा खासा लिखा हुआ हो उनके लिए भी सरकारी नौकरी में जाने की जो चांसेस है वो बढ़ जाते हैं, क्योंकि वहां से दो नंबर की इनकम हम कैलकुलेट करते हैं और वहां पर आप देखिएगा कि दो नंबर की इनकम कैलकुलेट करने से कहीं ना कहीं सरकारी नौकरी में जाने के चांसेस यहाँ पर बढ़ जाते हैं। दसवां घर, ग्यारहवां घर बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है सरकारी नौकरी के लिए, और साथ ही साथ मंगल की थोड़ी थोड़ी सी दृष्टि अगर सूर्य या बृहस्पति पर पड़ जाए तो वहां पर जो है चीज़ें और भी ज़्यादा आसान हो जाती है, योग और भी ज़्यादा प्रबल हो जाता है। दसवें घर में सूर्य बैठा हो, दसवें घर में गुरु बैठा हो, मंगल की दृष्टि पड़ रही हो, तो आपका योग और भी ज़्यादा प्रबल यहाँ पर बन गया। तो सरकारी नौकरी का ये एक योग आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले शनि, अगर आप बात करते हैं शनि की, शनि अगर आपके दसवें घर में बैठे हुए हैं और गुरु आपके कुंडली में अच्छा बैठा हुआ है तो डेफिनेटली यहां पर भी सरकारी नौकरी के योग जो हैं वो बहुत ज्यादा अच्छे बनते हैं। खासकर शनि आपका उच्च का बैठा हुआ हो या खुद की राशि में बैठा हुआ हो तो ये योग और भी ज्यादा प्रबल हो जाता है। तथा गुरु यहाँ से त्रिकोण में हो कहीं पर भी या सामने हो बिल्कुल, तो डेफिनेटली यहाँ पर चांसेस काफी ज्यादा स्ट्रांग बनते हैं। अब क्योंकि शनि यहाँ पर दसवें घर में बैठे हुए हैं तो लॉ फील्ड में जाने के चांसेस यहाँ पर ज्यादा बनते हैं, इस चीज का विशेष ध्यान रखिएगा। या तो आप लॉ में जाएंगे या फार्मेसी में जा सकते हैं, पर इस डायरेक्शन में जाने के चांसेस आपके थोड़े से ज्यादा बनते हैं।
तो इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ, सरकारी नौकरी के लिए कौन सा फील्ड आपके लिए अच्छा रहेगा ये आपके चार्ट से आप पता लगा सकते हैं और उस डायरेक्शन में अगर आप कोशिश करेंगे तो डेफिनेटली आपके योग काफ़ी ज़्यादा अच्छे बन जाएंगे। अब एक और बहुत विचित्र सा योग है जो बहुत कम लोगों को पता होता है, क्या राहु और केतु सरकारी नौकरी में सहयोग देते हैं? तो जी हाँ, बिल्कुल सरकारी नौकरी में राहु और केतु सहयोग देते हैं। केतु विशेषकर रूप से यहाँ पर सहयोग देता है। अगर आपकी कुंडली में केतु, चंद्रमा, बृहस्पति साथ में बैठे हों, केतु, चंद्रमा और बृहस्पति एक साथ बैठे हों तो डेफिनेटली, और दसवें, ग्यारहवें या नौवें घर में बैठे हों या पांचवें घर में बैठे हों तो सरकारी नौकरी के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा। और मंगल अगर केंद्र में हो जाए तो वहां पर संभावनाएं और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। I hope आप मेरी बात को समझ रहे हैं, ग्रहों का किस तरह से विश्लेषण चलेगा यहाँ पर और किस तरह से आपकी नौकरी यहाँ पर जा सकती है और मिल सकती है आपको। बहुत अच्छी अच्छी नौकरी यहाँ पर, सरकारी नौकरी आपको मिल सकती है। तो दसवें घर को बलवान करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दसवां घर वक्री है, दसवें घर में क्या प्रभाव है, क्या नहीं है, किस प्रकार से जा रहा है, किस प्रकार से नहीं जा रहा है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दसवें घर के साथ ग्यारहवां घर और पांचवा घर अगर देख लिया जाए तो सरकारी नौकरी के चांसेस यहाँ पर थोड़े से और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। सरकारी नौकरी के कुछ अचूक उपाय मैं आपको बताता हूं। जैसे बृहस्पति की बात बार बार कर रहा हूं, बृहस्पति को प्रसन्न कर लीजिए, गुरुवार का व्रत कर लीजिए, गुरुवार को बृहस्पति की पूजा कर लीजिए, तो सरकारी नौकरी के चांसेस यहाँ पर बढ़ जाते हैं। बार बार एक बार बार वापस बोलूंगा कि जिन जातकों के चात कुंडली में सरकारी नौकरी के बिल्कुल योग नहीं है, वो चाहे कितनी भी कोशिश कर लें फिर उनकी नहीं लगती है। और बार बार मैं कहते हुए सुनता हूं कि मैं तो गुरुवार का काफ़ी समय से व्रत कर रहा हूं पर फिर भी मेरी सरकारी नौकरी क्यों नहीं लगी। तो इसके पीछे ये रीज़न होता है कि आपकी सरकारी नौकरी लगने के लिए कुंडली में योग होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। गुरुवार का व्रत करिए, सरकारी नौकरी लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं। पीपल के पेड़ की पूजा करिए, बरगद के पेड़ की पूजा करिए, सोमवार को और गुरुवार को विशेष कर करिए, तो यहाँ पर भी सरकारी नौकरी के चांसेस यहाँ पर बढ़ जाते हैं। तो ये कुछ अचूक उपाय हैं जिससे आपकी सरकारी नौकरी लगने की संभावनाएं काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर आप भी सरकारी नौकरी के लिए कोशिश कर रहे हैं और नहीं लग रही है तो एक बार अपनी कुंडली का विश्लेषण जरूर करवाएं, चाहे किसी से भी करवाएं, आप चाहें तो मुझसे भी करवा सकते हैं। और अपनी कुंडली में दसवें घर की स्थिति जरूर देखें, उससे आपको काफ़ी हद तक पता चल जाएगा कि आपको किस डायरेक्शन में मेहनत करनी चाहिए, कहां पर मेहनत करनी चाहिए। दसवें घर के अलावा डी टेन चार्ट एक आता है, वो आप जरूर देखिएगा कुंडली में, उससे भी आपको काफ़ी हद तक पता चलेगा कि क्या सरकारी नौकरी के योग हैं या नहीं है, क्या आप फालतू में मेहनत तो नहीं कर रहे हैं, आपकी जो मेहनत है वो सही डायरेक्शन में जा रही है या नहीं जा रही है। क्योंकि काफ़ी लोग डिप्रेशन में आ जाते हैं, काफ़ी लोग थक जाते हैं, लाइफ का बहुत टाइम वेस्ट कर देते हैं और सरकारी नौकरी नहीं मिलने के बाद उनकी सिचुएशंस काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाती है। इसी के साथ और भी कुछ अचूक उपाय अगर जानने हैं तो मैं और भी वीडियोस डालता रहूंगा। सरकारी नौकरी के ऊपर एक वीडियो और डालूंगा मैं, जिसमें मैं और ज़्यादा अच्छी जानकारी आपको दूंगा। और अगर आप अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो आप डेफिनेटली मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं। मुझसे Whatsapp पे, यूट्यूब पे कॉल के जरिए आप मेरे नंबर पे कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी हर संभव मदद कर सकूं और आपको अच्छे से अच्छे से योग और जो भी प्रॉब्लम है वो आपके सामने रख सकूँ। वीडियो अच्छा लगे प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को देख पाएँ और अपने जीवन में अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो उसे हल कर पाएँ। धन्यवाद।